Hello good morning students yes बेटा, आज हम करेंगे हमारे चैप्टर नंबर नाइन क्या है? मेजरमेंट मेजरमेंट होता है बेटा मापना। ठीक है, अब देखिए मेजरिंग ऑफ फर्स्ट फर्स्ट जो टॉपिक है हमारा measuring of length measure length का मतलब होता है बेटा लेंथ हम किसी भी चीज की ले सकते हैं। क्लॉथ की रूम की बिल्डिंग की फर्नीचर की, किसी भी चीज की ले सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यूनिट क्या होते हैं इसके? Centimetres and metres and kilometres जो बिल्कुल छोटी चीजें होती हैं वो हम सेंटीमीटर्स के अंदर नापते हैं। उससे थोड़ी बड़ी होती है वो किलोमीटर्स के अंदर नापते हैं, मीटर्स के अंदर नापते हैं। तो एक मीटर के अंदर हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है। एंड किलोमीटर्स जो होते हैं वन किलोमीटर के अंदर थाउजेंड क्या होते हैं, मीटर होते हैं। अब देखिए हमारी एक्सरसाइज क्या है, नाइन पॉइंट वन क्या है, कन्वर्ट मीटर्स इनटू सेंटीमीटर। आपको मीटर को सेंटीमीटर के अंदर कन्वर्ट करना है। फर्स्ट हम देखिए फोर मीटर को कन्वर्ट करना है इनटू सेंटीमीटर, तो क्या करेंगे, फोर एक मीटर के अंदर कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड, तो फोर के अंदर क्या आएंगे, फोर मल्टीप्लाई हंड्रेड, तो कितने आ जाएंगे, फोर हंड्रेड सेंटीमीटर। नेक्स्ट है सिक्स मीटर, ठीक है, तो एक मीटर के अंदर कितने होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर, यही होता है, ठीक है। हमें कितने का निकालना है, सिक्स का, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे इसके सेंटीमीटर, तो टोटल कितने हो जाएंगे, सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव का निकालना है, तो क्या आ जाएगा, twenty five multiply hundred centimetre, तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, थर्टी फाइव का निकालना है, तो ये क्या बन जाएगा, इसकी थर्टी फाइव की किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हंड्रेड से, ठीक है। सबको समझ में आ गया। पहले हम देखिए वन सेंटीमीटर के अंदर कितने होते हैं, वन मीटर के अंदर हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो हंड्रेड को जितने नंबर्स ऑफ मीटर को हमने निकालना है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे देखिए, नेक्स्ट बेटा एटी मीटर्स का, तो एटी मीटर्स का निकलेगा, एट्टी की मल्टीप्लाई मैं कर दूंगी हंड्रेड सेंटीमीटर से, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, एट थाउजेंड सेंटीमीटर्स, ठीक है। नेक्स्ट क्या, सिक्सटीन का निकालना है, तो सिक्सटीन मल्टीप्लाई हंड्रेड सेंटीमीटर, तो क्या बन जाएगा, one thousand six hundred centimetre. Next ninety eight metre का निकालना है, तो ये आ जाएगा ninety eight multiply hundred centimetre, तो ये कितना बन जाएगा, ninety eight centimetre. And seventy six का निकालेंगे तो फिर उसकी मल्टीप्लाई कर देंगे विद द हंड्रेड सेंटीमीटर, तो वो कितना निकल जाएगा, सेवेंटी सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है बेटा convert into centimetre, the first is done for you. आपको इनको कन्वर्ट करना है सेंटीमीटर्स के अंदर। देखिए पहले क्या था, आपके पास सिर्फ मीटर्स को कन्वर्ट करना था सेंटीमीटर के अंदर, अब आपको मीटर एंड सेंटीमीटर दोनों ही हुए हैं। क्या दिया हुआ है हमें, four metre and thirty centimetre, ये तो पहले ही कन्वर्ट है, तो हमें कन्वर्ट किसको करना है, मीटर्स को। क्या करेंगे, फोर मल्टीप्लाई हंड्रेड ठीक है, एक मीटर के अंदर कितने सेंटीमीटर थे? हंड्रेड तो चार के अंदर कितने होंगे? उसको मल्टीप्लाई कर दिया। प्लस जो सेंटीमीटर हमें दिए हुए थे उनको प्लस कर देंगे तो हमारे टोटल सेंटीमीटर निकल जाएँगे। सेम अब देखिए सेवन मीटर नाइन्टी सेंटीमीटर को करना है। तो सेवन मीटर्स को कन्वर्ट करना है ना हमने सेंटीमीटर तो हमारे पास वैसे ही है। तो ये हो जाएगा सेवन मल्टीप्लाई हंड्रेड तो ये हो जाएँगे सेंटीमीटर्स प्लस नाइन्टी सेंटीमीटर्स हमारे पास पड़े हैं तो टोटल कितने हो जाएँगे? Seven hundred plus ninety centimetres तो ये हो जाएँगे सेवन नाइन्टी सेंटीमीटर्स ठीक है? नेक्स्ट है एट मीटर का eight metre and twenty three centimetres का निकालना तो देखिए। यस देखिए अब जब हम इसे कन्वर्ट करें तो क्या करेंगे? सबसे पहले मीटर्स को कन्वर्ट करेंगे तो एट मीटर को हम कन्वर्ट करेंगे तो इसको मल्टीप्लाई हो जाएगी विद हंड्रेड सेंटीमीटर से, ठीक है? प्लस हमारे पास ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर ऐसे ही पड़े थे। तो ये क्या बन जाएगा? एट हंड्रेड बन जाएगा यहाँ से eight hundred centimetres plus twenty three centimetres हमारे पास पड़े ही थे पहले से। तो टोटल कितने हो जाएँगे? Eight hundred twenty three centimetres. Next है बेटा one metre and eighteen centimetre. अब वन की मल्टीप्लाई जब हंड्रेड से करेंगे तो वो सेंटीमीटर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। मीटर कन्वर्ट हो गया। एटीन सेंटीमीटर्स हमारे पास ऐसे ही पड़ा था। तो टोटल कितने बन जाएँगे? Hundred centimetre plus eighteen centimetre. तो टोटल बन गया one hundred eighteen centimetre. Next six metres का था तो सिक्स की मल्टीप्लाई हंड्रेड से करेंगे तो कितना हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर आ जाएगा यहाँ से तो हमारा। प्लस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर हमारे पास पहले से पड़े। ये हो जाएगा six hundred centimetre plus fifty four centimetre तो टोटल हो जाएगा six fifty four centimetres. Twenty metres का भी ऐसे हो जाएगा। Twenty multiply hundred centimetre plus thirty centimetre तो टोटल हो जाएँगे, यह बन जाएगा two thousand centimetre plus thirty centimetre तो टोटल कितना हो जाएगा? Two zero three zero centimetre तो नीचे वाले सम भी आप ऐसे ही करेंगे, ठीक है बेटा? तो आज हम टू सम ही करेंगे अपनी फेयर नोटबुक के अंदर, अपनी बुक के अंदर। तो ये जो सम है, ये आप अपनी बुक के अंदर राइट करेंगे, ठीक है बेटा? Thank you.